नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ श्रिष्टी श्रिवास्तप हर्याना विधान सभाद चुनाओं के रोज़ान आने शुरू हो गए है और आज प्रेसला होगा कि हर्याना पर राज कौन करेगा बीजेपी या कॉंग्रेस लेकिन आप सबसे बड़ी ख़बर ये सामने आ रही है कि हर्याना में बीजेपी पीछे चल रही है यानी बीजेपी हारती नजर आ रही है और कॉंग्रेस जीत्ती हुई नजर आ रही है जो कुछ भी रुज़ान आ रही है, फर्स राउन के रुज़ान की मुताबिक बीजेपी को केवल 28 सीटे मिली है और बीजेपी से आगे चल रही है कॉंग्रस 55 सीटों से 55 सीट कॉंग्रस बीजेपी 28 सीट तोटल 90 सीटों में से तो इससे आप समझ सकते हैं कि पहले राउंड में बीजेपी पिछरती जा रहे हैं बीजेपी को सिर्फ 28 सीट पहले राउन में आते दिख रहे हैं और कॉंग्रिस को 55 सीट आते दिख रहे हैं और कहा जा रहा है कि बीजेपी हर्याना में हारती हुई नजर आ रही है देखें से पहले से भी कई दावे किये गए थे कि जनता हर्याना में बीजेपी से बहुत नाराज है सबसे बड़ा मुद्दा विकास का मुद्दा हर्याना में बीजेपी ने कुछ भी विकास नहीं किया ये जनता ने कहा था इसके अलावा एक मुद्दा किसानों का था किसान सबसे जादा बीजेपी से नारास थे बीजेपी ने कोशिश तो बहुत की चाल चलने की जैसे कॉंग्रस में फूट डालने की कॉंग्रस वालों ने ये भी कहा भूपेंदर सिंग, हुड़ा और कुमारी शैलजा को लेकर लेकिन फूट नहीं डा सकी और कॉंग्रस श्राइदर से का नतीजा है कि अभी आगे चल रही है और किसी राज़नते का शिकार नहीं हुई है आगे के जो भी रुझान आएंगे हमारा चैनल अपडेट्स देता रहेगा फिलहाल आप क्या कहेंगे, आपको क्या लगता है कि इस बार बाजी कॉंग्रस मारती नजर आ रही है लेकिन आखनी में बाजी कॉंग्रस मारेगा कमिट करके जरूर बताईएगा नमस्कार झाल रहेगे डार क्या बाजी कि बाजी कॉंग्रस मारेगा आज आज सब लोगों को जिलेवी खिलाई जा रही है राहूल गांदी जी का प्रयास से पुरे देश में गरीबों के लिए लड़ रहे है राहूल गांदी और आज हर्याना में कांग्रेश की सरकार आ रही है इसलिए हम लोग जीलेवी का बित्रह कर रहे हैं चीक है और चंता की सरकार है तो चंता कीके लिए कांदी और आज हर्यारा में कांग्रेश की सरकार पनने के उपलक्ष में आप लोगों को मिठाई जीलेवी खिलाए जा रहा है श्रकार बनाईया आ रहे हैं कांग्रेस की अधिशी और खाई जी ले भी अधिश्ट बनाईये गरिकों मज़ूरों तरिकों पिछणों सबके हग की बात करें कांग्रेस अधिश्ट बनाईये